बालोद में संजारी विधान सबाज़शेतर की विधायक संगीता सिनह ने अपनी विधान सबाज़शेत्र के विभी निकाओं में पहुँचकर राज रॉत्सो के साथ साथ खरीदी सद्र से पहले दिनका धान खरीदी की सुभारम की और उन्हें धान तौल कर देखा तो वही सिमित और वंधनवा समझ किसानों से दोस्थाओं के संबद में चानकारे ली किसानों को किसी भी तरह किसमद से ना होने के खायती गई वही मुखे मतरी वुपीस बखिल का अभार चताया इस बार पहले से धान खरीदी शुरू की गई एक नौंबर राज उत्सों के उसर पर धान खरीदी सुसाइटी में जारी रही टोकन कटवा चुके किसान अपने धान लेकर पहुँचे थे लगबग सभी सुसाइटी में बोहनी हुई अभाशाटी घान खरीदी सुप्साइटी में तोकन तुरंत तोहर हाथ यूजना का भी लाब उढ़ाने की अफिल कितागी सुप्साइटी में टोकन कटवाने की भीड़ से बजा जा सके हमार हर एक पल जीवन में अब संस्कृती जागरित होगे अभी आप मन देखिए हो चतिस गड़ा उलम्पिक में ओमें हर कोई चाहे युवा साथी हो चाहे हमार सियान मन हो चाहे हमार माता बहिनी मन हो हर कोई अच्छा से अपन पूरा समय दे के दिवाली दिहार ही से ओकर बावजूद हर समय उमन अपन संस्कृती के प्रती जागरुक होके खेल कुद में भाग लीज और इसे गिल्ली डंडर ही से अगर हम आज के बच्चल हम दिखाते हैं गिल्ली डंडला तो नहीं पहिचानती है कि अच्छा से को दे करें योजना आफ के लिए है जो भी योजन लानते सब किसान भाई के लिए ताकि किसान भाईमन आर्थिक रुप से मजबूत बने किसी पे डिपेंड मत रहाए खुद से अपन आगे बढ़े पहले इक मन पलायन भी करत रहें किसानी के लोग मन पलायन करें भुपाल में कमाय खाल जाए लेकिन अब उमन रिटन हो थे वापस हो थे और अपन राज्य में चत्तिसगर्ड राज्य में आके खिती किसानी के शुरुआत करते एक फ़कोग खबर दिना चाहूं मानि पुपेश बगेल जी उद्द्योक के छेत्र में भी आगे बढ़ा थे अपी रीपा के अंतरगत छेडिया में और भोतली ग्राम में एक मलब दो-दो करोड के राशी प्रदान करें है और वहां हमर जो युवा साथी मलब जो रोजगार बात लसून के इस उकले में बह तेश चाम जी आ है बीसलाल भी आ है और सबाटी भाई लोग है जो अपने साथ में भून फीर रहे तो वह भी आ है उनके लिए बहुत-बहुत आप लोगों को कोटी-कोटी परणाम है मैं किसान भाईयों से यही एक्ठो निवदन करना चाहता हूं कि मैं तो एक तो पहली पर में तो एक्टवाय हूं और किसान अपना धान को सही में मतलब किसी के लड़े जगरा या किसी परकार की कोई तूटी नहीं होना चाहिए और किसान एक ठो यही ध्यान रखना जब भी काटा कहीं जाता है तो उन्ने के लिए ठेकदा तो बिलकुल अपना किसान अपने ध समय बिल्कुल खड़े रहे किसी के सिकास तुगात नहीं आना चाहिए है न कई परकार के मतलब और एठोक किसान भाईयों से निवदन करना चाहिए कि जान बूच के बोदरा या गीला धानला लाले थे वोला तो निवदन करना चाहिए आपने इस साब से मतलब किसान के साथियों लगातार आप देखत हो किसान इत में सरकार और हमरे विदायक लगतार लगे हुए है और आपके जितना भी जो असुईदा के बात रहे से उला एक सुईदा प्रदान करे बनी रंतर काम करते हैं अब हम भविष्यमी भी चाहा थां विदायक जी लगतार बात लगते कि अगर भविष्यमी आप ला किसी भी प्रकार के असुईदा होते तो आपने इस से लूप से अमर जो प्रादेक्रित अधिकारी है जो जेकर निवास दानी डोला हो और जो पहतनी है जो कि वो इस्था इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए